हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पीके टेक में। यार जैसा कि आपने YouTube में देखा होगा कि जब भी आप किसी का वीडियो देख रहे होते हैं और जब आप उस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो लास्ट में यानी कि अंत में आपको 8 या 10 सेकंड के लास्ट में आपको एक उनकी वीडियो और उनके चैनल का आइकन शो होता है। या कह सकते हो कि आपको उस चैनल की ही दो वीडियो स्क्रीन पे आपको शो होती है। यार वो कैसे करते हैं, एंड स्क्रीन बोलते हैं दोस्त मेरे, उसको कैसे लगाते हैं, बहुत आसानी से मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। देखिए होता क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि एंड स्क्रीन का मतलब फ़ायदा यह है कि जब भी कोई बंदा आपकी वीडियो को देख रहा है, जैसे कि आप मेरी वीडियो देख रहे होंगे, है ना, तो आपको इस वीडियो के लास्ट में हो सकता है कि अगर मैं एंड स्क्रीन लगाऊंगा तो आपको आखिरी के 8 या 10 सेकंड में मेरी चैनल की और वीडियो आपको वहां पे क्या होंगी, स्क्रीन पे सजेस्ट होंगी वॉच करने के लिए। आप चाहो तो डायरेक्टली वहां से क्लिक कर सकते हो। ऐसे ही ये फ़ायदा होता है यूट्यूबर्स के लिए बहुत ज़्यादा कि यार इससे उसके सब्सक्राइबर भी गेन हो सकते हैं और चैनल का वॉच टाइम भी गेन हो सकता है। और इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग जो वीडियो आप देख रहे हो उसको वो दूसरी वीडियो भी रिकमेंड की जाती है, जिसके द्वारा क्या हो सके वो उसकी दूसरी वीडियो भी देख सके। तो यार कैसे आप एंड स्क्रीन लगा सकते हो, कैसे आप अपनी वीडियो में, अगर आप छोटे से यूट्यूबर हो या मेरे दोस्त आप बहुत बड़े यूट्यूबर हो, अगर आपको नहीं आता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आपने खुद की वीडियो में आखिरी के 8 से 10 सेकंड में कैसे मतलब जो है अपना एंड स्क्रीन लगा सकते हो, कैसे एंड में अपनी वीडियो सजेस्ट में लगा सकते हो, चैनल आइकन कुछ भी मैं आज आपको लाइव बताने वाला हूँ। देखिए मैं आपको जब वीडियो अपलोड होती है तो मैं आपको वीडियो अपलोडिंग करते वक्त ही बताऊंगा कैसे आपको करना है, और जब वीडियो अपलोडेड हो चुकी होगी तब भी मैं आपको बताऊंगा कि यार आप कैसे अपनी जो वीडियो अपलोडेड है उसमें कैसे एंड स्क्रीन लगा सकते हो अपनी वीडियो में। तो यार वीडियो शुरू करने से पहले यार एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरे दोस्त की, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं।
तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर आ चुका हूं। अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वीडियो में एंड स्क्रीन अपलोडिंग करते वक्त कैसे लगा सकते हो और अपलोडिंग करने के बाद भी आप अपनी वीडियो में अगर एंड स्क्रीन लगाना चाहते हो तो वो आपको कैसे लगाना मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आपको करना क्या है, सिंपली चलिए जैसे कि मैं बता देता हूँ कि मैं यहाँ पर एक वीडियो अपलोड कर रहा हूँ दोस्तों, डेस्कटॉप पर कर रहा हूँ, आप अपने मोबाइल पर करते होगे तो इस तरीके से आपको कुछ ऑप्शन देखने के लिए मिलते होंगे। पहला मिलता होगा डिटेल्स, दूसरा मिलता होगा वीडियो एलिमेंट, तीसरा मिलता होगा चेक्स और चौथा मिलता है आपको विजिबिलिटी, ठीक है ना। तो यहाँ पे जैसे आपको डिटेल्स में देखने के लिए मिल रहा होगा तो यहाँ डिटेल्स में आपको क्या करना होता है, अपने वीडियो का टाइटल और डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैं इस वीडियो को, मतलब शॉर्ट वीडियो है मेरी, ये मेरा शायरी वाला चैनल है तो मैं इसमें शॉर्ट वीडियो डाल रहा हूँ। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि अब यहाँ पे दूसरा जो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, यहाँ मिल रहा होगा वीडियो एलिमेंट। तो चाहे तो आप यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिए और चाहे तो आप यहाँ पे सिंपली क्लिक कर दीजिए। तो वीडियो एलिमेंट पे जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, क्या, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वीडियो एलिमेंट्स, ठीक है ना। यहाँ पे मिल रहा होगा ऐड सबटाइटल।
अगर मेरी ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा होता तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है सबटाइटल्स के लिए, ठीक है ना। लेकिन अब यहाँ पे क्या है कि ऐड एन एंड स्क्रीन, देखिए अब यहाँ पे मैं अपना वीडियो में, अपनी वीडियो में कोई भी एक एंड स्क्रीन में कोई भी एक वीडियो मतलब वहाँ पे क्या कर सकते हो। जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी आप वीडियो देख रहे होंगे, देख रहे होते हैं तो उसके एंड में आपको एक वीडियो शो हो जाती है जो कि आपको आखिरी के 10 सेकंड या 5 सेकंड में शो होती है, ठीक है ना। तो चलिए आपको बता दूँ कैसे आपको ऐड करना है। यहाँ ऐड बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा कि आप मतलब कितने सेकंड का वीडियो यहाँ पे आप लगाना चाहते हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि मेरी जो वीडियो है बेसिकली सैंतीस सेकंड की है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे उनतीस, उनतीस ट्वेंटी नाइन के बाद ही मेरा क्या लग जाएगा, यहाँ पे एंड स्क्रीन लग जाएगा। तो यहाँ पे आप कौन सा एंड स्क्रीन सेलेक्ट करना चाहते हो, आप यहाँ से कोई भी एंड स्क्रीन एक सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे ये मेरा क्या रहेगा, यहाँ पे मेरा एक चैनल का नाम बताएगा और यहाँ पे एक वीडियो मुझे सजेशन में वहाँ पे व्यूअर को दिखाई देगी, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हुआ one video one subscriber, one playlist one subscribe, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप चाहो तो या तो आप ये सिलेक्ट कर लीजिए, मेरे हिसाब से पहले ही सिलेक्ट करिए क्योंकि जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं उनके लिए एक वीडियो एक सब्सक्राइबर ज़्यादा बेटर होता है, ताकि उनके जो व्यूअर, उनके जो फैंस हैं उनकी वीडियो को देखते हैं, ताकि वहाँ पे उनके चैनल का नाम भी दिख सके और एक उनकी एक सजेशन में वीडियो भी अच्छी खासी दिख सके, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे करना क्या है, आपको सिंपली ये वाला सेलेक्ट कर लेना। जैसे आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे तो अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आप मेरे चैनल का ये नाम देखने के लिए मिलेगा उनको आखिरी में, और यहाँ पे मेरी बेस्ट फॉर व्यूअर, जो मेरी सबसे बेस्ट वीडियो होगी वो व्यूअर्स को यहाँ पे शो होगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बीस सेकेंड, यहाँ पे बीस सेकेंड के बाद ही मतलब जो है यहाँ पे क्या होगा, थर्टी सिक्स तक यहाँ पे ये शो होगा। अब आप चाहो तो इसका थोड़ा सा टाइम पीरियड भी कम कर सकते हो। जैसे मान लीजिए कि मुझे थर्टी का करना है, ठीक है ना, तो यहाँ पे मैं थर्टी कर देता हूँ, मैंने ये थर्टी कर दिया है। तो आप देख पा रहे हो कि ये थर्टी से थर्टी सिक्स के बीच में ये क्या होगा, ये एलिमेंट्स वहाँ पे शो करेगा। सिंपली मैं यहाँ पे सेव कर दूंगा। तो आप देख पा रहे हैं कि मेरा ये एंड स्क्रीन क्या हो चुका है, वीडियो में लग चुका है। अब यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, नीचे की ओर क्या कर देना है, यहाँ पे नेक्स्ट की ओर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे नेक्स्ट की ओर क्लिक कर दोगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको कॉपीराइट इशू का दिखा जाएगा कि आपका वीडियो में कोई कॉपीराइट तो नहीं है। अगर कोई नहीं होगा तो यहाँ नो इशू फाउंड दिखा देगा, आपको सिंपली नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करोगे तो अब यहाँ पे आपको विजिबिलिटी सिलेक्ट कर लेनी है, बेसिकली पब्लिक ही होती है सबकी, तो मैं यहाँ पब्लिक पे पब्लिश कर देता हूँ।
अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि मेरी वीडियो जो है यहाँ पे क्या हो चुकी है, पब्लिश हो चुकी है। अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो ऑलरेडी पब्लिश्ड है और आप उसमें चाहते हो कि मैं एंड स्क्रीन लगाऊं, तो मैं आपको इसमें भी बताने वाला हूं कि आप कैसे पब्लिश्ड वीडियो में एंड स्क्रीन लगा सकते हो, अपनी वीडियो को प्रमोट कर सकते हो किसी दूसरी वीडियो के सहारे। तो चलिए मैं बता देता हूं। जैसे मान लीजिए ये मेरी पहली वीडियो है, है ना, ये मैं अभी रिसेंटली अपलोड किया हूँ, ये थोड़ा प्रोसेसिंग में एच डी वर्जन हो रहा है, तो इसलिए मैं इसमें आपको क्या करता हूँ, एक एंड स्क्रीन लगा के दिखाता हूँ, ठीक है ना। तो चलिए मैं इस पर डिटेल्स पर क्लिक करता हूँ। मैं जैसे डिटेल पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे आपको नीचे कुछ नहीं करना है मेरे दोस्त, आपको नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा एंड स्क्रीन, एंड स्क्रीन पे आपको क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो अब आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शंस दिखाई दे जाएंगे, ठीक है ना। ये मेरी वीडियो है तीन मिनट आठ सेक, तीन मिनट आठ सेकंड की, ठीक है ना। तो आप यहाँ देख रहे हैं दो अड़तालीस से मतलब जो है यहाँ पे मेरा एंड स्क्रीन शो होना शुरू हो जाएगा। बड़ी वीडियो में दोस्त दस सेकंड का ही रखो तो बेहतर रहता है, अगर आप कम का रखोगे तो हो सकता है कि थोड़ी प्रॉब्लम हो जाए कि मतलब जो है आपका व्यूअर जो आपकी वीडियो को देख रहा है वो समझ ना पाए आपके। आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैं अपनी एंड स्क्रीन लगा पा रहा हूँ। ये मेरे, ये मेरे चैनल का नेम व्यूअर को शो होगा और ये मेरी बेस्ट वीडियो जो होगी उस बंदे को शो होगी, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर आपको करना क्या है, चलिए मैं मान लेता हूँ यहाँ पर मतलब जो है क्या कर देता हूँ उसको, आप चाहो तो कोई भी एक यहाँ पे सिलेक्ट कर ले, कर लेना है, ठीक। तो आप देख पा रहे हैं कि मैं यहाँ पे ऑलरेडी एक क्या कर चुका हूँ, लगा चुका हूँ <clears throat> और यहाँ पे एक एलिमेंट पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे वीडियो को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे बेस्ट फॉर व्यूअर दो, दो वीडियो मैं यहाँ पे लगा चुका हूँ, बेस्ट फॉर व्यूअर और मोस्ट रिसेंट अपलोड। आप चाहो तो यहाँ पे मोस्ट रिसेंट अपलोड भी लगा सकते हो और बेस्ट व्यूअर भी लगा सकते हो। तो आपकी ये दो, दो वीडियो यहाँ पे मेरी क्या हो चुकी हैं, सिलेक्टेड हो चुकी हैं। अब यहाँ पे मैं चाहूँ तो देखिए, अब यहाँ पे मैं चाहूँ तो इसको सेव कर लेता हूँ। सेव करने के लिए क्या करना है, मुझे यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो आप देख पा रहे हैं कि मेरा एंड स्क्रीन जो है पूरी तरीके से यहाँ क्या हो चुका है, लग चुका है। अब तो चलिए अब मैं आपको बताता हूं कि आप अपलोडेड वीडियो में कैसे एंड स्क्रीन लगा सकते हो। जैसे मान लीजिए ये मा-, ये वाली वीडियो मेरी दोस्त ने अभी अपलोड किया था, तो इसमें क्या हो रहा है, प्रोसेसिंग हो रहा है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, कोई नीचे वाली वीडियो एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए मैं ये वाली वीडियो ले लेता हूँ। चलिए मैं आपको थोड़ा सा क्लियरली दिखा देता हूँ, वरना आपको पता नहीं कौन सा ये बंदा सिलेक्ट कर रहा है। तो यहाँ पर मैं ये वाली वीडियो ले लेता हूँ। अब मैं जैसे यहाँ पर वीडियो लूँगा तो मेरे सामने मैं जैसे स्क्रॉल डाउन नीचे की ओर करूँगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन मुझे आएगा मेरे दोस्त, क्या, एंड स्क्रीन। एंड स्क्रीन पर आपको सिंपली क्या कर देना है, यहाँ पे क्लिक कर देना। आप कुछ नहीं करना, यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आएगा, जैसे कि हम वहाँ पे अपलोड किए थे सिंपली। तो यहाँ पे आपको एक सब्सक्राइबर और आपको एक वीडियो यहाँ पे मिल जाएगा। आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे आप चाहो तो टाइम पीरियड भी थोड़ा सा चेंज कर सकते हो। और सिंपली आपको क्या करना है मेरे दोस्त, यहाँ पे क्या कर देना है, सेव कर देना है। और सेव करते ही आपकी वीडियो में एंड स्क्रीन एलिमेंट क्या हो चुका है, लग चुका है, अपलोडेड हो चुका है, ठीक है ना, या एक्टिव हो चुका है, आप कुछ भी कह सकते हो। मैं आशा करता हूँ यार कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। Thank you so much यार।